नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे vano se labh। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था वन विनाश क्या है और वन विनाश के कारण कौन-कौन से हैं। तो आज के इस वीडियो में वनों से कौन-कौन से हमें प्रत्यक्ष लाभ प्राप्त होते हैं और अप्रत्यक्ष लाभ कौन-कौन से प्राप्त होते हैं, इनके बारे में हम लोग को जानना है। vano se labh, वैसे आप लोग को पता होगा कि वनों से कौन-कौन से लाभ होते हैं, लेकिन फिर भी उसको एक क्रम से मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। वनों से मनुष्य को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कई लाभ होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रत्यक्ष लाभ, यानी सीधे सीधे। प्रत्यक्ष लाभ का मतलब डायरेक्ट, डायरेक्ट हमको कौन सा लाभ मिलता है। तो सबसे पहले तो भाई हमको खाद्य पदार्थ बहुत ज़्यादा मिलते हैं भोजन के रूप में, अब चाहे वो फल फूल हो, साग सब्जी हो, ओके। और पहले के ज़माने में आपको पता होगा जब आदि मानव के रूप में मनुष्य रहता था तो वनों से ही कंदमूल और फल फूल साग इन्हीं से अपना पेट भरता था। वही चीज़ यहाँ पर है। तो सबसे पहला यहाँ पर है भोजन। आदि मानव वनों में रहता था, आदि मानव मतलब पहले के मानव, और वहीं से कंदमूल फल तथा पशु पक्षियों के आखेट से अपनी उदर पूर्ति करता था। उदर पूर्ति का मतलब होता है अपनी भूख मिटाता मिटाता था। उदर का मतलब होता है पेट और पूर्ति का मतलब भरना, यानी अपनी पेट भरता था। आज भी कई आदिम जातियाँ अपने भोजन के लिए वनों पर निर्भर करती हैं। तो अगर आप भारत में हैं तो ख़ास करके उत्तरी पूर्वी इलाके में चले जाइए, यानी उत्तरी पूर्वी जो भारत है, असम, मेघालय, नागालैंड, यहाँ पर अभी भी आदिम जातियाँ रहती हैं। या फिर अफ्रीका में चले जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको आदिम जातियाँ मिल जाएंगी जो वनों से ही अपना भोजन प्राप्त करती हैं। तो पहला प्रत्यक्ष लाभ हो गया। दूसरा है औद्योगिक कच्चा माल। वनों से बहुत से उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त होता है, जैसे कागज़, दिया सलाई, लाख, प्लाईवुड, रेशम, खेलों का सामान। ये कई प्रकार के उद्योग हैं जिनको कच्चा माल वनों से ही प्राप्त होता है। अब प्लाईवुड हमें बनाना है, रेशम बनाना है, खेलों के सामान बनाना है, दिया सलाई मतलब आपने देखा होगा दिया सलाई जो माचिस की तीली होती है, या कागज़ बनाना है, लाख बनाना है, तो इसके लिए हमें जो कच्चा माल प्राप्त होता है वो कहाँ से मिलता है? वनों से ही मिलता है, वनों की कटाई से ही मिलता है। तो दूसरा है प्रत्यक्ष लाभ हो गया। तीसरा है जड़ी बूटियाँ। अब देखिए छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं यहाँ पर, कुछ ज़्यादा है नहीं, बस मैंने इसको हेडिंग लिखा दिया है, बाकी आप इसको समझ सकते हैं। तो वन, वनों से अनेक प्रकार की औषधियाँ और जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, इनसे विभिन्न प्रकार की दवाएं बनाई जाती हैं। ईंधन की लकड़ी, तो ये डायरेक्ट हमको मिलता है।
ईंधन की लकड़ी। अब देखिए, ऊर्जा के लिए आज भी हमारे गांव में, हमारे गांव में क्या कहें, लगभग सभी के गांव में अभी कुछ ना कुछ मात्रा में कुछ लोग ऐसे हैं जो लकड़ी से ही अपना भोजन बनाते हैं और लकड़ी पर ही निर्भर हैं। अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास गैस सिलेंडर की सुविधा नहीं, हालांकि सरकार इस पर ज़्यादा जोर दे रही है। तो लकड़ी वनों की सबसे बड़ी उपज है और ईंधन का सबसे बड़ा साधन। प्राचीन काल में तो मानव जात ईंधन के लिए पूर्णतः लकड़ी पर ही निर्भर करती थी, मतलब प्राचीन काल में तो एकदम लकड़ी पर ही निर्भर था। आज जबकि कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तथा विद्युत आदि ईंधन के कई विकल्प उपलब्ध हैं, तो भी लकड़ी एक महत्वपूर्ण ईंधन है। मतलब हैं तो आज कई मतलब सुविधा हो गई कि भाई सोलर सिस्टम आ गया आपका, सौर ऊर्जा से आप भोजन बना सकते हैं, आप बिजली से भी हीटर वगैरह जला करके बना सकते हैं, गैस सिलेंडर हैं और कई तरह के ऐसे सोर्सेस हैं। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आज भी मनुष्य थोड़ा बहुत तो लकड़ी पर निर्भर करता है। ठंडी में उसको तापने के लिए भी लकड़ी का उपयोग करता है। तो ये सब प्रत्यक्ष लाभ हैं। अब पशुओं के लिए चारा भी लकड़ियों से प्राप्त होता है, वनों से प्राप्त होता है। कई वनों में विस्तृत क्षेत्र पर घास उगती है जो पशुओं के लिए चारे का काम करती है। कई पशु पेड़ पौधों को खाकर अपना निर्वाह करते हैं। तो आपने देखा होगा कि गांव में अक्सर लोग पेड़ों की पत्तियों को तोड़कर अपने गाय, बैल, बकरी इनको खिलाते हैं और जंगलों में घासें भी कई प्रकार की उगती हैं, उनको भी खिलाया जाता है। फिर यहाँ है आजीविका। तो बहुत सारे लोगों को इससे आजीविका भी मिलती है, यानी कि उनको काम धंधा भी मिल जाता है वनों में। वन असंख्य व्यक्तियों को आजीविका प्रदान करता है, जैसे लकड़ी को काटने, चीरने, वनों पर आधारित उद्योगों से लाखों को आजीविका मिलती है। भारत में लगभग पैंतीस लाख लोग वनों से अपनी आजीविका कमाते हैं। अब जैसे सरकार भी लकड़ियों को कटाती है, हालांकि वो एक निश्चित मात्रा में कटाती है, तो उसके लिए वो आदमियों को वहाँ पर लगाती है, उनको रोज़गार मिलता है चीरने, फाड़ने, काटने के लिए। तो ये भी एक प्रत्यक्ष लाभ है कि भी कि भाई आजीविका मिल जाती है। फिर यहाँ सातवां जो प्रत्यक्ष लाभ है वो है राष्ट्रीय आय। तो वनों से जो उत्पाद में प्राप्त होता है या सीधे सीधे हम लकड़ी का भी निर्यात करते हैं विदेशों में, तो उसको हमें उससे हमको क्या मिलता है, विदेशी मुद्रा। तो विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है, तो इससे हमारे राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। वन उत्पादों से, वन उत्पादों मतलब वन से जो उत्पाद प्राप्त होते हैं, चाहे फल फूल हों, कोई औषधि हो, जड़ी बूटी हो, तो वन से प्राप्त उत्पादों से कर के रूप में सरकार को काफ़ी आय होती है। सन उन्नीस सौ इक्यावन बावन ईस्वी में सरकार को वनों से पंद्रह दशमलव दो दो करोड़ रुपए की आय हुई, जो बढ़कर 2000 और 2001 में 250 करोड़ हो गई। इसके अतिरिक्त प्रतिवर्ष 100 करोड़ रुपए मूल्य के वन उत्पादों का निर्यात भी किया था। मतलब जो भी फल फूल हैं, औषधियाँ हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, या डायरेक्ट हम कह सकते हैं जो लकड़ी है, इसका हम लोग निर्यात करते हैं तो उससे हमें विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है लगभग 100 करोड़ प्रतिवर्ष। हालांकि इसका लगातार जो आय है वो बढ़ता ही रहेगा, कभी कम नहीं होगा। तो ये मैंने अभी तक आपको बताया कि भाई प्रत्यक्ष लाभ हमको कौन-कौन से मिलते हैं, चाहे जड़ी बूटी की बात हो, ईंधन की बात हो, राष्ट्रीय आय की बात हो, खाने पीने के लिए सामग्री की बात हो, कच्चे माल की बात हो, तो ये सब प्रत्यक्ष लाभ। अब हमें कुछ अप्रत्यक्ष लाभ भी मिलते हैं, जैसे वनों से हमें अप्रत्यक्ष लाभ में पहला है यहाँ पर मृदा अपरदन पर नियंत्रण। तो जब हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाते हैं तो क्या होता है, वृक्षों की जड़ें क्या करती हैं, मिट्टी को दृढ़ता से बांध लेती हैं, जकड़ लेती हैं। अतः जब कभी वर्षा होती है तो मिट्टी अपने स्थान पर ही बनी रहती है। इस प्रकार मृदा अपरदन को रोकने के लिए वन महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आजकल देश के विभिन्न प्रदेशों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए वन लगाए जाते हैं। तो पहला अप्रत्यक्ष लाभ यही कि भाई जब हम पेड़ लगाते हैं तो पेड़ की जो जड़ें होती हैं मिट्टी को बांध लेती हैं, जकड़ लेती हैं। तो जब वर्षा होती है तो मिट्टियाँ बहती नहीं हैं, क्योंकि जो उपजाऊ मिट्टी है, अगर हम पेड़ ना लगाएं तो उपजाऊ मिट्टी बाढ़ से या फिर बारिश के पानी से बह जाती है और फिर इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मृदा अपरदन हो गया। लेकिन अगर हम पेड़ लगाते हैं तो मिट्टी बंधी रहती है, ढीली नहीं रहती, एकदम कसी रहती है, तो फिर नहीं बहती है। तो पहला ये अप्रत्यक्ष लाभ हो गया। फिर दूसरा है बाढ़ की रोकथाम। तो जब वर्षा होती है तो पेड़ों की जड़ें बहुत सारा पानी चूस लेती हैं और बाद में धीरे धीरे उसे प्रयोग करती हैं। इस प्रकार वन बाढ़ों की रोकथाम में बड़ी सहायता करते हैं। देश के विभिन्न प्रदेशों में वनों को काटने के कारण बाढ़ों का प्रकोप बढ़ रहा है। तो समझिए नहीं, देखिए जितना ज़्यादा हम पेड़ लगाएंगे उतना ही ज़्यादा पानी सोखेंगे। मान लीजिए खूब ज़्यादा पेड़ हमने लगा दिया और बारिश भी खूब ज़्यादा हो गई, तो जब खूब ज़्यादा बारिश होगी तो जो पानी रहेगा वो क्या करेगा, पेड़ के जड़ उस पानी को सोख लेंगे, अपने अंदर संचित कर लेंगे, फिर धीरे धीरे उसका उपयोग करेंगे। जैसे आप अपने खजाने में पैसा जमा कर लेते हैं, फिर धीरे धीरे उसका उपयोग करते हैं, ऐसे ही पेड़ भी होते हैं तो पानी को संचित कर लेते हैं, धीरे धीरे उसका उपयोग करते हैं। तो इस प्रकार बाढ़ की समस्या से हम लोग निजात पा जाते हैं। लेकिन अगर पेड़ ना हो तो वही पानी ज़मीन पर रहेगा बाढ़ के रूप में, नुकसान करेगा। फिर यहाँ है तीसरा जो है इनडायरेक्ट जो हमें लाभ मिलता है, मरुस्थलीकरण पर नियंत्रण। यानी कि जो आप देखते हैं कि राजस्थान का जो मरुस्थल है, थार मरुस्थल, वो धीरे धीरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश की ओर बढ़ रहा है, मतलब अपने पैर पसार रहा है।
तो अगर हम पेड़ नहीं लगाएंगे तो यही होगा, धीरे धीरे क्या होगा, जो हमारी उपजाऊ ज़मीन है, मिट्टी है, मृदा है, वो अनुपजाऊ मृदा में बदल जाएगी और मरुस्थलीकरण का एक प्रकार से वहाँ पर प्रसार हो जाएगा, मरुस्थल बन जाएगा। वन मरुस्थलों के प्रसार को रोकते हैं क्योंकि वृक्षों की जड़ें रेत के कणों को परस्पर जकड़े रहती हैं तथा रेत को आगे नहीं बढ़ने देती हैं। अतः मरुस्थल की जलवायु को धीरे धीरे आर्द्र बनाने में वन प्रयत्नशील रहते हैं। दक्षिण पश्चिम हरियाणा, दक्षिण पश्चिम पंजाब तथा राजस्थान में मरुस्थलों को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर पेड़ लगाए जा रहे हैं और यही प्रक्रिया इसमें उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा चल रही है। आप देख रहे हैं कि जैसे हमारे उत्तर प्रदेश में काफ़ी मात्रा में अब ज़्यादा से ज़्यादा आप देखिए खेतों में बबूल के पेड़ उगने लगे, और जब बबूल के पेड़ ज़्यादा उगने लगे तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हम लोग मरुस्थलीकरण की ओर बढ़ रहे हैं। तो तमाम तरह के योजनाएं चला जा रही हैं जो कि वन से संबंधित हैं, वनों को लगाया जा रहा है, आप देखिए। फिर यहाँ जो चौथा प्रत्यक्ष लाभ है, जलवायु पर इसका प्रभाव पड़ता है। वनाच्छादित क्षेत्रों में पत्तों से वाष्पीकरण होता रहता है जिससे तापमान अपेक्षाकृत कम रहता है। अतः जब आर्द्र वायु उनके ऊपर से गुजरती है तो संघनन होता है जिससे बादलों का निर्माण होता है, वर्षा होती है। मतलब ये समझ लीजिए जलवायु भी एक औसतन अच्छी रहती है। जैसे जब हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएंगे तो जलवायु क्या करेगी, जो पेड़ हो वो ऑक्सीजन प्रदान करेगी और कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित करती है, आप सभी लोग जानते हैं। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जलवायु अच्छी रहती है। और वाष्पोत्सर्जन होता रहता है, जो पेड़ की पत्तियां होती हैं वहाँ से पानी वाष्प के रूप में निकलता रहता है, तो इससे मौसम थोड़ा सा अनुकूल रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी हमको महसूस नहीं होती। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भाई पेड़ों का जलवायु पर भी प्रभाव पड़ता है। फिर यहाँ है मृदा की उपजाऊ क्षमता में वृद्धि, मिट्टी भी हमारी काफ़ी उपजाऊ हो जाती है। भूमि पर गिरे पेड़ों के पत्ते कुछ देर के बाद गल सड़ जाते हैं और मिट्टी में मिल जाते हैं। इससे मिट्टी में जीवाश्म की मात्रा में वृद्धि होती है और मिट्टी की उर्वरता बढ़ती जाती है। तो आप समझ गए होंगे, जब भाई पेड़ लगाएंगे तो पेड़ के जो पत्ते हैं वो गिरेंगे तो सड़ेंगे, गलेंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, तो इससे क्या होगी, मिट्टी उपजाऊ हो जाएगी। तो ये सब अप्रत्यक्ष लाभ हैं। तो मैंने अभी तक आपको प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ बता दिए। अब यहाँ थोड़ा सा एक चीज़ और दिया है, इसको हम लोग देख लेते हैं ये क्या लिखा हुआ है। भारत में कुल क्षेत्रफल के केवल बीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत भाग पर ही वन पाए जाते हैं, मतलब इक्कीस प्रतिशत कह सकते हैं हम, हालांकि अब बढ़कर बाईस हो गया होगा। तो ये आप मान के चलिए कि लगभग इक्कीस प्रतिशत भारत के क्षेत्रफल पर वन पाए जाते हैं। और अच्छे वनों के क्षेत्र और भी कम है, मतलब जो अच्छे पेड़ होते हैं उनका विस्तार बहुत ज़्यादा कम है।
देश के संतुलित विकास के लिए देश के लगभग एक तिहाई भाग पर वनों का विस्तार होना चाहिए। मतलब अगर देश का सही से विकास करना है तो कम से कम तैंतीस प्रतिशत यानी एक तिहाई भाग पर वनों का विस्तार होना चाहिए। जनसंख्या और पशुओं की अत्यधिक वृद्धि के कारण वन संपदा का ह्रास तेजी तेजी से हो रहा है, परंतु अब वनों का संरक्षण एवं विकास आवश्यक हो गया है। इसके लिए उत्तम तरीकों की खोज करने तथा उन्हें अपनाने की आवश्यकता है। साथ ही तेजी से उगने वाले पेड़ों की जातियाँ लगाकर वनों के क्षेत्र का विस्तार करना चाहिए। मतलब हमें ऐसे प्रजातियों की पहचान करना चाहिए, ऐसे पेड़ों की पहचान करना चाहिए जो जल्दी उग जाते हैं, मतलब पाँच छः वर्षों में बड़े हो जाते हैं, तो ऐसे पेड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए। तो ये मैंने आज आपको बताया इस वीडियो में कि भाई वनों से अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष लाभ कौन-कौन से हैं। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि वन विनाश के क्या-क्या प्रभाव मानव पर पड़ते हैं, कौन-कौन सी समस्याएं आती हैं और वन विनाश को हम कैसे रोक सकते हैं, संरक्षण कैसे कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने सभी फ्रेंड्स में, और अगर वीडियो पसंद है तो इसको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।